हेलो एवरीवन, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. आज के video में हम selection post phase 12 के बारे में बात करेंगे। Selection SSC selection post phase 12 क्या है? एसएससी की तरफ से बहुत से नोटिफिकेशंस रिलीज किए जाते हैं, बहुत से भर्ती जो एग्जामिनेशन है, रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशंस कंडक्ट कराए जाते हैं, ये आप सभी जानते हैं। टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट लेवल की भर्ती की जाती है। अब ये जो नोटिफिकेशंस है या जो एग्जामिनेशन है वो अलग अलग नाम से जाने जाते हैं। SSC MTS, SSC CGL, CHSL, SSC GD constable, ठीक है, अलग अलग नाम से जाने जाते हैं। उन्हीं में से एक एग्जामिनेशन है SSC selection post phase. SSC selection post phase examination हर साल अलग अलग रिलीज होता है। अलग अलग मीन्स इसलिए क्योंकि आप यहाँ पर ये जो नंबर देख रहे हैं ये अलग होता है। अभी ये 12 का notification रिलीज होने वाला है। इसके पहले SSC selection post phase 9, 10, 11 release हो चुके हैं। ओके, तो अभी 2024 में जो notification आने वाला है वो selection post phase 12 notification release होने वाला है। अब जो कैंडिडेट नहीं जानते हैं, क्योंकि एमटीएस पोस्ट है या CGL, CHSL, GD constable, CPO, इन सभी के बारे में आप सभी ने सुना होगा, लेकिन SSC selection post phase में कौन-कौन सी पोस्ट होती हैं या किस लेवल की पोस्ट होती हैं या आ, किस किस क्वालिफिकेशन, क्या क्या क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट रहती है, अगर आपको नहीं पता है तो इस video में मैं आपको SSC selection post phase 12 के बारे में फुल इंफॉर्मेशन दूंगी। इसका notification कब रिलीज होने वाला है एंड इसमें क्वालिफिकेशन क्या रिक्वायर्ड रहती है, पोस्ट कौन सी होती है, एज क्राइटेरिया क्या रहता है, selection procedure, salary, job location क्या रहेगी, ये सारे पॉइंट्स आपके इस video में क्लियर करूंगी। एंड एसएससी के द्वारा जो notification है phase 12 के लिए, ये बहुत ही जल्द रिलीज किया जाना है। अपकमिंग भर्ती है 2024 की और ये जो भर्ती आती है ये अच्छी खासी भर्ती देखने को मिलती है। ठीक है, तो आज के इस video में हम यही सारा सब कुछ जानने वाले हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो video को कंटिन्यू रखिएगा, लास्ट तक देखिएगा, video अच्छा लगे लाइक एंड शेयर कीजिएगा। देखिए यहाँ पर मैं आपको ये क्लियर कर देती हूँ कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा जो फेज, जो selection post phases भर्ती notification रिलीज किए जाते हैं, इसमें टेंथ, ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएट तीनों लेवल की पोस्ट पर भर्ती की जाती है। तो ये जो एग्जामिनेशन है यही एक एग्जामिनेशन है एसएससी के द्वारा जो कंडक्ट कराया जाता है, जिसमें कि क्वालिफिकेशन टेंथ से लेकर के ट्वेल्थ तक के कैंडिडेट के लिए वैकेंसीज रिलीज होती हैं। क्योंकि बाकी जो अदर एसएससी के नोटिफिकेशंस होते हैं या जो एग्जामिनेशंस होते हैं वो अलग अलग क्वालिफिकेशन बेस्ड होते हैं, tenth based, twelfth based, graduate level based. ठीक है, लेकिन यहाँ पर जो भर्ती की जाती है वो टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएट तीनों के लिए। तो staff selection post phase 12 जो notification आएगा वो tenth pass, twelfth pass and graduate level सभी कैंडिडेट के लिए रहेगा। सभी कैंडिडेट के लिए वैकेंसीज आएंगी और आप टेंथ से लेकर ग्रेजुएशन तक जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है उसके हिसाब से आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड इसमें जो जॉब लोकेशन रहेगी वो भी आपकी दिल्ली, साथ में जो सेंट्रल गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स और मिनिस्ट्रीज होती है, तो ऑल इंडिया में आपकी कहीं भी जॉब लोकेशन हो सकती है। ओके, तो चलिए अब मैंने आपको बेसिक से जो स्टार्टिंग के पॉइंट्स हैं वो क्लियर कर दिए, मींस टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट। अब आप सभी में से, आप सभी अगर टेंथ पास हैं, ट्वेल्थ पास हैं या ग्रेजुएट हैं, आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट video है, तो video को कंटिन्यू रखिए, स्किप मत कीजिएगा। चलिए अब हम इसके बारे में और भी डिटेल जान लेते हैं। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर देखेंगे कि ये जो notification है phase 12 का, ये कब रिलीज होगा। तो यहाँ पर आप डेट देख सकते हैं, ये एग्जामिनेशन कैलेंडर है एसएससी का 2024-25। एंड यहाँ पर आप देखेंगे selection post examination phase 12 2024, और ये जो notification है आपका 1 फरवरी 2024 को रिलीज किया जाना है। 28 फरवरी 2024 इसकी अप्लाई करने की लास्ट डेट रहेगी, यानी पूरा फरवरी का महीना आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अब ये एग्जामिनेशन कैलेंडर है, टेंटेटिव है, हो सकता है थोड़ा एक्सटेंड हो जाए, लेकिन अभी जो कैलेंडर एसएससी का है उसमें 1 फरवरी 2024 को notification रिलीज होना है। तो काफ़ी कम टाइम बचा है अप्लाई करने के लिए, लेकिन आपके एग्जाम के लिए अभी भी आपके पास टाइम है। अप्रैल मई में आपका एग्जामिनेशन होगा अगर आप इसमें आवेदन करते हैं। ओके, तो यहाँ पर हमने ये देखा notification इसका एक फरवरी फर्स्ट फेब 2024 को रिलीज होना है। अब हम इसके बारे में बेसिक सी जो क्वालिफिकेशन तो हमने देख ही ली है, एज क्राइटेरिया, सिलेक्शन प्रोसीजर देख लेते हैं। तो देखिए इसमें इंडियन सिटीजन अप्लाई कर सकते हैं। एसएससी की जो वैकेंसीज होती हैं वो सेंट्रल लेवल की होती हैं, तो इसमें ऑल इंडिया से कैंडिडेट किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, आपने किसी भी स्टेट बोर्ड या सेंट्रल बोर्ड से अपनी क्वालिफिकेशन ली हुई हो, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे एज क्राइटेरिया। तो देखिए ये जो notification है ये 2023 का notification है, तो फर्स्ट जनवरी 2023 से आपका ये एज वगैरह काउंट की जा रही है। कट ऑफ डेट आपकी 1 जनवरी 2023 रखी गई है, लेकिन अब ये जो notification है ये 2024 में रिलीज हो रहा है, तो यहाँ भी आपकी जो एज है वो 1 जनवरी 2024 से काउंट की जाएगी। ठीक है, 1 जनवरी 2024 यहाँ पर आपकी कट ऑफ डेट रहेगी। सो आप अपनी एज वगैरह सारा जो भी है, क्योंकि 1 फरवरी को इसका notification रिलीज होना है, तो 1 जनवरी 2024 तक आपकी एज कंप्लीट होनी चाहिए।
एज क्या रहेगी यहाँ पर हम देख लेंगे अभी, क्योंकि टेंथ की रहेगी, टेंथ के हिसाब से जो टेंथ लेवल की पोस्ट है, ट्वेल्थ लेवल की जो पोस्ट रहेंगी उनके लिए ट्वेल्थ के हिसाब से रहेगी और ग्रेजुएशन लेवल की पोस्ट के लिए ग्रेजुएशन के हिसाब से मिनिमम 18 एंड मिनिमम 20 या 21 रहेगी। यहाँ पर जो रहेगी वो अभी हम आगे देखेंगे video में, ठीक है। तो कट ऑफ डेट हमने यहाँ पर देख ली और age relaxation central government rules के अकॉर्डिंगली आप यहाँ पर चार्ट देख रहे हैं, आपको मिल जाएगा। एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर अनरिजर्व्ड मेल कैंडिडेट के लिए हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ीस रहती है एंड वुमेन कैंडिडेट किसी भी कैटेगरी की हो, S C S T candidate, P W D candidate, ex serviceman candidate, इनके लिए एप्लीकेशन फ़ीस माफ़ होती है। Only general and OBC EWS male candidate के लिए हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ीस पे करनी होती है। ऑनलाइन ही आपको अप्लाई करना होता है, ऑनलाइन ही आपको फीस पे करना होता है। एसएससी की वेबसाइट से आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। जब इसका notification आएगा तब आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। सेंट्रल लेवल की जॉब है, central government departments and ministries में आपकी भर्ती होती है। तो यहाँ पर आपकी जो जॉब लोकेशन तो रहेगी ऑल इंडिया लेवल पर कहीं भी की जा सकती है। साथ में आपके जो एग्जामिनेशन सेंटर हैं वो भी ऑल इंडिया में रहते हैं, आपको आपके स्टेट में एग्जामिनेशन सेंटर मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ऑल इंडिया में, क्योंकि एसएससी के जो भी नोटिफिकेशंस रिलीज होते हैं उन सभी में एग्जामिनेशन सेंटर सभी राज्यों में रहता है, सभी स्टेट्स में रहता है, तो आपको आपके स्टेट में एग्जामिनेशन सेंटर मिल जाएगा। सिलेक्शन एग्जामिनेशन आपका जो रहेगा, स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, तो there will be three separate computer based examination. यहाँ पर तीन अलग अलग कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होते हैं। तीन क्यों होते हैं? क्योंकि मैंने बताया यहाँ पर टेंथ, ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएट तीनों लेवल की पोस्ट पर भर्ती की जाती है। तो टेंथ लेवल की पोस्ट के लिए टेंथ लेवल का एग्जाम होगा, ट्वेल्थ के लिए ट्वेल्थ लेवल का एग्जाम होगा एंड ग्रेजुएशन के लिए ग्रेजुएशन लेवल का एग्जाम होगा। लेकिन जो सब्जेक्ट्स रहेंगे वो सेम रहेंगे, ठीक है, बस लेवल डिफरेंट रहता है। तो इसमें आपका general intelligence, general awareness, quantitative aptitude, English language, 25 question 50 50 marks के रहते हैं, 60 मिनट की टाइमिंग रहती है, 80 मिनट जो कैंडिडेट हैं eligible for scribes as per जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं एंड अदर कुछ कैटेगरीज हैं जो आपको notification में मेंशन की होती हैं, उनके लिए 80 मिनट रहता है। नेगेटिव मार्किंग भी रहती है, 0.50 मार्क माइनस किया जाता है अगर आप रॉन्ग आंसर देते हैं। तो यहाँ पर आपका स्किल टेस्ट भी होगा, क्योंकि कुछ पोस्ट रहेंगी जो कि आपकी, जैसे कि डाटा एंट्री ऑपरेटर है, लोअर डिवीजन क्लर्क है, अगर ये पोस्ट होती है या ट्रांसलेटर की पोस्ट होती है तो वहाँ पर आपके लिए स्किल टेस्ट भी होता है। तो ये डिपेंड करता है किस पोस्ट के लिए आप आवेदन कर रहे हैं या किस पोस्ट को आप प्रेफरेंस दे रहे हैं, किस हिसाब से आप कर रहे हैं, तो वहाँ पर आपकी स्किल टेस्ट रिक्वायरमेंट है या नहीं। अगर स्किल टेस्ट रहेगी तो आपको स्किल टेस्ट भी देना होगा।
अब देखिए यहाँ पर अगर हम पोस्ट देखें तो आप पोस्ट देख रहे हैं, जोन भी दिया रहता है, पोस्ट नंबर दिया रहता है, जब भी notification आएगा तो आप उसमें देख पाएंगे। साथ में किस डिपार्टमेंट में वैकेंसीज है वो दी रहती है। तो यहाँ पर बहुत से अलग-अलग पोस्ट के लिए भर्ती होती है। मैं आपको सारी तो अभी कवर नहीं कर पाऊंगी। वन, वन थर्टी फाइव या थर्टी टू का पीडीएफ है ये, तो ये काफ़ी बड़ा पीडीएफ है और इसमें वैकेंसी ऐसी ही लिस्ट प्रोवाइड की गई है। लेकिन अगर आप यहाँ देखें तो देखिए सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट की वैकेंसी होती है जिसमें आपको 18 से 30 साल एज होती है, लेवल 6 से सैलरी है, ग्रेजुएशन लेवल की ये पोस्ट होती है, ठीक है। जीसीआई गर्ल कैडेट इंस्ट्रक्टर की पोस्ट होती है जिसमें 20 से 25 साल एज होती है, लेवल 4 से सैलरी ग्रेजुएशन लेवल की है। चार्ज मैन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की होती है 18 से 30 साल। तो यहाँ पर मिनिमम एज 18 है और मैक्सिमम में आपकी 25, 27, 30, 32, 35 भी होती है कुछ पोस्ट पर। तो ये पोस्ट वाइज डिफरेंट होती है यहाँ पर एज। सैलरी आपको लेवल 1 से लेकर के लेवल 2, लेवल 4, लेवल 6, लेवल 5 तक की, लेवल 1, 2, 4, 5 तक की यहाँ पर आपको मिल जाती है। और क्वालिफिकेशन देखिए, ये ग्रेजुएशन लेवल की पोस्ट है, ये मैट्रिकुलेशन 10th लेवल की हो गई, ये हायर सेकेंडरी लेवल की हो गई। तो तीनों लेवल की पोस्ट पर भर्ती यहाँ पर की जाती है। अब इस इन पोस्ट में से आप जिस भी पोस्ट के लिए चाहते हैं कि आप, अ, वीडियो अपलोड करूँ तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा। यहाँ पर देखिए 12th, ग्रेजुएशन, 10th सभी के लिए librarian, junior technical assistant, senior scientific assistant, laboratory attendant, technician, ठीक है। इसके अलावा और भी आप यहाँ देखेंगे assistant plant protection officer, laboratory attendant, canteen attendant, store clerk, junior translator, artist and यहाँ पर research investigator, junior accountant, textile designer, draughtsman grade third, lower division clerk, Hindi typist, personal assistant, बहुत सी अलग अलग क्लर्क की पोस्ट है, अलग अलग पोस्ट होती है। ये देखिए यहाँ पर आप बहुत सारी पोस्ट यहाँ पर दी गई हैं। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो मिनिमम एज आपकी होनी चाहिए 18 एंड मैक्सिमम जो अपर एज लिमिट है जनरल कैंडिडेट के लिए वो किसी पोस्ट पर 25 है, कहीं आपको 30 है, कहीं 32 है, तो 27 है, 35 भी है। तो ये अलग अलग पोस्ट पर डिपेंड करेगा। ओके, तो अभी इसका notification 1 फरवरी 2024 को रिलीज किया जाना है। 12th pass, 10th pass, graduate level सभी कैंडिडेट तैयार रहिएगा। काफ़ी अच्छी पोस्ट आती है, सेंट्रल लेवल पर रहती हैं, तो आप सभी के लिए एक ही notification रिलीज होता है जिसमें आप सब एक साथ आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा एसएससी के और भी जो अदर नोटिफिकेशंस हैं वो अलग-अलग क्वालिफिकेशन बेस्ड रहते हैं। ये एक notification या हम एग्जामिनेशन कह सकते हैं जिसमें कि 10th, 12th graduate या हायर क्वालिफिकेशन, ग्रेजुएट के अबव भी अगर आपने कुछ किया है तो भी आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। सो, आशा करती हूँ कि आपको ये इंफॉर्मेशन, ये जानकारी अच्छी लगी होगी, जैसे कि आपको आगे जो वैकेंसीज आती हैं इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन होती है, आपको पर्टिकुलर नॉलेज जब मिल जाती है तो आप अपनी प्रिपरेशन भी कर सकते हैं। अब इसके जो एग्जामिनेशन है वो अप्रैल मई में है, तो आप अपने हिसाब से तैयारी रखिए। काफ़ी अच्छी पोस्ट एंड डिपार्टमेंट आप एसएससी के द्वारा जो भी भर्तियाँ होती हैं आप सभी अच्छे से जानते ही हैं। सो, इसी तरह की वैकेंसी अपडेट हो या job profile, courses, entrance exams के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को प्रेस कीजिए। आप मुझे कमेंट करके भी बता सकते हैं आप पर्टिकुलर किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं। Thanks for watching.